सजो सवरो गेहने पहनो, ठीक से बैठो, ठीरे बो, सल जुका कर चलो, बहत मत करो, लड़की हो, लड़की की सरहर, कुछ इसी तरह की सीख से हम बढ़े को और आज भी उम्र के इस पड़ाओ पर पूरी शिद्दत से इसका पालन कर रहे हैं, जानते हैं क्यों, क्योंकि हमारी परवरिश ही कुछ ऐसे ही, हमें सिखाया गया, हमें बताया गया, कि रसोई बनाना, घर सवाजना, सिलाई भुनाई करना, यहीं तुम्हारा गया और मैं ने, आपने, और हम सब ने इस बात को मान लिया, और इतने वर्षों तक हम ऐसे ही चलते, चले आ रहें, कि एक दिन, एक कवी, यह थार्थ प्रेमी कवी, रितुराज ने मेरे द्रिश्टी कोण को बताएं, जितुराज ने अपनी कविता में एक ऐसी मा को चितरित किया है, जो परमपरा से हटकर अपनी उस बेटी को सीख दे रही है, जिसका वो कन्यादान करने जा रही है, ने तुराज की माने कहा, पानी में जहाक कर अपने चेहरे पर मत रीजना, आज रोटियां सेखने के लिए, जलने के लिए, वस्त्र और आभूशन शाब्दिक भ्रमों की तरहे, बंधन है इस्त्री जीवन के। माने कहा, लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना, माने क्यों कहा होगा। संक्षिप्त में अगर हम समझें, तो मा अपनी बेटी को ये सीख दे रही है, कि लड़कियां शीग्र ही, शीग्र ही अपने रूप सौंदरे पर मोहित हो, किसी दूसरों के मुक से अपनी प्रशंसा सुन कर, वो उनकी बातों में आ जाती है, वो मोहित हो जाती है। मा कहती है, ऐसा कभी मत करना। मा ये कहती है कि आग रोटियां सेखने के लिए है, मा आग का सदूपयोग बताती है, एक इशारा बताती है कि कभी अगर ससुराल में तुम्हें प्रताडित किया जाए, तो तुम कभी भी ये खयाल मन में मतलाना कि मुझे जल जाना है, मुझे आत्म हत्या कर देनी, आग पर स सिर्फ खाना को खाना, मा कहती है कि वस्त्र और आभूशन सिर्फ नारी सौंदरे के उपकरण मात्र है, ये केवस सौंदरे में निखार लाते हैं, लेकिन तुम इनके जाल में कभी मत फसना, ये बंधन है, ये भ्रहम है, क्योंकि लड़कियां और बच्चियां शेग्रे ही इन आभूशनों के वस्त्र के लोब में आ जाती है, और कहीं न कहीं अपना अस्तित्व गमा बैठती है, मा कहती है लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मन देना, इसका अर्थ है, कि मा कहती है तुम लड़कियों के समान कोमल रहना, सौं में रहना, हर वो गुण अपनाना जो नारी सुलब होते हैं और नारी के सौंदरे में निखार लाते हैं लेकिन कभी कमजोर मत पढ़ना अत्याचार सहन मत करना यह बच्चों को पढ़ाते हुए मैंने जाना कि सहसा मेरे मन मस्दिक्ष में पुना हमारी संस्थापिका का चित्र घूम गया कि वो अक्सर बच्चियों के लिए काम करती हैं तो मैंने उनसे आज यह प्रश्न पूछी लिया कि आप हमें बताएं कि क्या लड़कियों की परवरिश में ही उनकी इक्छाएं और अकांशाएं दबा दी जाती हैं क्या ऐसा होता है उन्होंने क्या कहा आपको सुलें मेरा ये जवाब है कि हाँ अब मैं अपनी ही अनुभव को देखती हूं तो जब मैं छोटी थी तो अक्सर हमारे घर में बस यही बात रहती थी कि लड़कियों को सुंदर होना बहुत जरूरी है और सुंदर क्यों होना है क्योंके सुंदर होंगी तो फिर शादी अच्छी जगे हो जाएगी पढ़ाई लिखाई पे बिलकुल भी कोई इंपोर्टन्स नहीं थी मेरे भाई फर्स्ट आते थे तो खूब इसको मनाया जाता था और बहुत शाबाशियां अतालियां खुब अच्छती थी मेरे भी नंबर बड़े अच्छे आते थे मैं भी फर्स्ट आती थी लेकिन उसके प्रती उसकी तरफ कोई ध्यानी नहीं दिया जाता था लेकिन इस पे बहुत ध्यान था कि खाना पकाना आना चाहिए घर का काम करना आना चाहिए और एक और चीज की लड़कियों को ज्यादा बात नहीं करनी चाहिए और खास कर ज्यादा प्रश्ट नहीं उठाने चाहिए एक बात मझे याद है पिदाजी ने मतसे कहा कि तुम बिलकुल सब्मिसिव नहीं हो तो इसलिए तुम्हारा फ्यूचर थोड़ा मुश्किल है और तुम खुश नहीं रह सकते और दूसरा मम्मी कहती थी कि तुम इतनी ज्यादा बहस करती हो तुम्हारे ससुराल में कैसे न करें उसकी इंपोर्टन्स तभी है अगर वो आपकी शादी में आपकी मदद करेगी और एक अच्छा वर मतलब अच्छा पढ़ा लिखा और अच्छा कमाता हुआ वर आपको मिलना चाहिए और इसलिए आपको वो सब कुछ सीखना चाहिए जिससे आपको एक अच्छा वर ह सवाल किया हो कि तुम बड़ी होकर बनोगी क्या वो तुछ जैसे पहले ही decided था कि बड़ी होकर लड़कियों को क्या बनना है माँ बनना है बच्चे पैदा करना है अच्छी बहु बनना है और अपने परिवार का नाम परवियार की इज़त को संभाले रखना है तो हाँ आपकी और ऐसा मुझे पढ़ने लिखने का बहुत शौक था लेकिन मेरी शाद मेरे मैं और मैं अपने स्कूल में अबवल आई लेकिन एक साल मुझे होम साइंस कर आया फिर पिताई जी ने मेरी सगाई करती और उसके तुरंती बाद मेरी शादी भी हो गए तो मैं क्या चाहती थी मेरी अपनी क्या एस्पिरेशन थी क्या आकांक्षाए थी इसके प्रती तो कभी ध्यान दिया ही नहीं गया वो मझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि केवल घरी में नहीं बलकि स्कूल में भी कभी भी हमारी टीचर्स ने इसकी त सकती है अपनी जिंदिगी को निखार सकती है और अपनी ही कुछ आइडेंटिटी बना सकती है ऐसा तो शायद कभी भी बात नहीं होती थी वहां पर भी लड़कियां सुन्दर है तुम्हारे बाल अच्छे लग रहे हैं तुम्हारी स्कर्ट लंबी छोटी नहीं होनी चाहि लेडी लाइक बहेवियर हमारा कॉन्वेंट स्कूल था उसमें से खाया जाता था तो इसी वजह यही एक वजह है कि बहुत सी लड़कियां इनके पर पहले से ही ट्रिम कर दिये जाते हैं एक रास्ता उनके लिए बना दिया जाता है और उनकी पर्विरिश ऐसे कर देते हैं कि उनकी अपनी भी अपने मन में भी कभी ऐसी कोई aspirations ही नहीं होती और मुझे लगता है कि मैं भी इनकी बातों में आ गई और मेरे लिए भी बस एक ही आकांग्शा थी कि मुझे एक अच्छा वर मिले और वो मतलब मुझे he should be kind और इसके आगे मैं अपने future को देख ही नहीं बाती थी तो तुरफित अपने आप मुझे पढ़ने लिखने का शौक था तो शादी के बाद भी मैंने पढ़ाई लिखाई अपनी की बड़की घर में की वहाँ भी सस्राल वालों ने कह दिया कि आपको college नहीं जाना तो मैंने उसका विरोध नहीं किया क्यों नहीं जा सकत लेकिन उन्होंने कहा मैंने मान लिया मैं घर में पढ़ती रहती फिर उसके बाद धीरे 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 जैसे मैं बड़ी होती गई और मुझ में थोड़ी हिम्मत आई तो मैं अपना master भी करने लगी और आज मेरे परिबार में ससुराल में भी और घर में भी एक मैं ही हूँ ज जिन्दगी के लिए बहुत ज़रूरी है और क्यूं मैं सवाल उठाना चाहिए क्यूं हम शादी को ही एक लक्ष बना देते हैं ज्यादा नहीं पढ़ना है नहीं तो वर कैसे मिलेगा और बहुत पढ़ा लिखा वर चाहिए होगा फिर इसलिए बच्चों को कम पढ़ा जल् उपनी जिन्दगी को निखारने का मौका हम दें उनके दिमाग पर उनके और भी कई कोण हैं उन पे जोर पर हैं ना कि केवल इतना कि सुंदर होना चाहिए और घर का काम काच करना चाहिए कई है लड़किया जिनको नहीं अच्छा लगता ये सब मुझे नहीं अच्छा चाहिए तो ये सब हमको बदलना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि हमारी बेटियां भी आगे बढ़ें और नागरिक होने के नाते अपनी एक जगे बनाए एक जगे एक समान व्यक्ति के तरह समान नागरिक जो अपने देश के लिए कुछ योगदान दे सके अपनी शादी करें ना करें वो उनकी चोईस होनी चाहिए मा बने ना बने वो उनकी चोईस होनी चाहिए डॉक्टर बने एंजिनियर बने पाइलेट बने कुछ भी बने ये दुनिया उनकी भी है इस तरह की परवरेश हमारी बेटियों को कब मिलेगी इसी की मिझे प्रतिक्षा है मुझे लगता है कि आपके इस उत्तर से हम लाखों लोगों के मन के कोने तक पहुचने में सफल हुए हैं और अवश ही अवश ही लोग इससे कोई ना कोई सीख तो जरूर लेंगे पुना आपका धन्यवाद